शिवशेना शिंदेगुट कल्यान के शेहर प्रमुक महेश गाइकवार के खिलाब दर्जुआ हफ्ता वसूली का मामला बिल्टर से की पांच करोड की मार्ट नरभी कामदार इंदुसानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है महेश गाइकवार कल्यान के एक नेतार शिवशेना शिंदेगुट के ततकालिन शेहर प्रमुक और पुर्वन अगर से हुआ जी हाँ ये वही महेश गाइकवार है जिन पर गद दो फरवरी को उल्ला सगर हिल लाइन पुलिस्टेशन में बाजपा के विदायक गनपद गाइकवार ने फाइरिंग की थी क्या विवाद था ये सभी को पता है गनपद गाइकवार के अपने दावे हैं वही फाइरिंग कार्ण में गायल होने के बाद अस्पताल में रह करके ठीक ठाक हो करके घर लोटने वाले महेश गाइकवार फिर एक बार चर्चा में है मगर गलत कारणों को ले करके मलंगवाडी कल्यान रोड़ का मलंगवाडी परीशर है यहाँ पर एक जमीन जो है सद्रुद्दीन बशर खान नाम के नभी मूंबई के बिल्डर ने ख़री और इस जमीन पर यहाँ की मलंगवाडी परीशर में रहने वाले कुस्तानिय लोग है ये श्वन्त मका फुलोरे रोईदास मुका फुलोरे गनेश येश्वंत फुलोरे और शेवंती भाई फुलोरे ये तमाम वो लोग है जिनोंने महेज गाईकवार के साथ मिलकर बिल्डर को उसकी जमीन का कबजा नहीं लेने दिया उसके जमीन पर अतिक्रमन किया अपनी जमीन होने का उस पर बोर्ड भी लगाया और पुलिस के हस्तक्षेप के बाद जो है ये चले गए वर्ष 2023 का ये अगस्ते नवंबर के बीच का मामला है और इस जमीन से अपना दावा छोड़ने के लिए महेज गायकवार डेबिल्डर सदुरुद्दीन खान से 5 करोड की रकम मागी थी आदी जमीन या 5 करोड तो अंत में जो है तंग आकर के ऐसा कहा जा रहा है कि सदुरुद्दीन बशर खान ने महेज गायकवार जो विवादों में पहले से चल रहे है और फाइरिंग हमले के बाद दुरुस्त होने के बाद वो समाज सिवा में लोटे थे कि ये विवाद वापस उनके साथ जुड़ गया है हफता वसूली का मामला उन पर और फुलोरे परिवार पर दर्जुआ है आपको बता दे कि फुलोरे परिवार जो है वो हिंदोत वादी संगटन से इनके कुछ सदस से जुड़े वे है गनेश फुलोरे जो है वो वसूली कांड में फसे है शिवशेना शिंदेगुट के कल्यान के शहर प्रभु महेश गाइक्वाद